गुड मॉर्निंग जी, गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग। ये देखो हमारे इंदौर के नज़ारे देखो। ये दूर से दिखाऊँ, ये सारे ग्लास पे बर्फ़ जमी हुई है। जितने भी ये मिरर, ये सॉरी शीशे लगे हुए हैं ना, इस पे लिखूं, ये देखो। एस यू, बहुत बड़ा हो गया थोड़ा। N I T A Sunita vlog. ये तो आ गया पूरा। Sunita vlog. टाइम क्या हो रहा है अभी साहब?
साढ़े सात।
साढ़े सात बजे ऐसा नज़ारा हो रहा है जैसे कोई सुबह के पाँच, साढ़े पाँच बजे हैं। देखते हैं कितनी देर तक रहेगा ये। और इधर शर्मा जी बैठे हैं, इनको दिखाऊं। आहा हा हा hello, good morning.
hello good Morning साहब।
देखो ऐसा लग रहा है ऐसे नैनीताल में बैठे हैं या मसूरी में बैठे हैं। अभी वही चढ़ रहा है ना दिमाग में।
अच्छा।
उतरा नहीं है अभी। और कल कहाँ थे आप पूरा दिन?
कल पीतमपुर गए थे हम लोग।
हम्म,
दिन भर वहीं बाहर बाहर बाहर।
तो हमारा ब्लॉग ही नहीं बन पाया बताओ।
हाँ, आपका व्लॉग तो हमसे चालू होता है। हम आपके बटन ब्लॉग का स्टार्ट बटन है।
यस तो क्या सेवा करी जाए आपकी?
चाय पिलवा दो इसी ठंड में मज़ा आता है।
मेरे को तो ये बाहर का नज़ारा बढ़िया लग रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे।
कोई जैकेट वगैरह पहन लीजिए आप।
हाँ। चलिए दोस्तों, मिलते थोड़ी देर से आपसे फिर। मेरा ब्लॉग शुरू हो गया। अरे एक कंबल पापा को भी ला दे।
ना ना अरे
लेके आएँगे
नहीं नहीं, अरे अच्छा नहीं लग रहा।
कंबल नहीं चाहिए मेरे को। मेरे को वो सही लग रहा है।
मैं आपको अंदर से उठा के ले आई।
वो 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 करो आप।
है ना? मज़ा आएगा देखना, बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा।
यस
आज दिन का वही करती हूँ इसको टास्क में। सेटिंग अच्छी लगेगी तो कंटिन्यू नहीं तो डिसकंटिन्यू
डिसकंटिन्यू यस
अच्छा ब्लॉग चालू हो गए इतराने लग गए होंगे।
कहाँ इतराते हैं? ऐसे क्यों बोलता है?
मेरे से तो ऐसे अच्छे से नहीं रहता मेरे से ये।
मैं रहती हूँ ना आपके संग अच्छे से।
हाँ यस
बस तो। क्या है? हमारा तो एटीट्यूड ही ऐसा है जो लोगों को घमंड लगता है। अब बनेगी हमारी चाय।
दोनों मियाँ बीवी सुबह पढ़ा जाते हैं।
साफ घर रखो, कितना अच्छा लगता है, हैं?
दोनों मियाँ बीवी सुबह को पढ़ा जाते हैं।
अच्छा आज दूध नहीं था, प्रॉब्लम हो गई।
अरे मैं सही बता रहा हूँ तेरे को उसको ऐसे ही रहता है उसको करना है।
अब बनेगी चाय, दूध आया है।
नमस्कार जी। ये जो अभी ड्राइंग रूम में बातें हो रही थी ना, ये आज थोड़ी सी हॉल की सेटिंग चेंज करने की प्लानिंग कर रहे हैं, वही बातें हो रही हैं। क्योंकि थोड़ा ठंड का टाइम है ना तो कंबल अम्बल लेके बैठना अच्छा लगता है। तो उस हिसाब से देख रहे हैं कुछ इधर का उधर सेटिंग करें दीवान ईवान तो उसी के बारे में बातें हो रही थी और घूम फिर के आ गए हैं, बस साफ़ सफ़ाई अब निपटी है। दो तीन दिन तो लगातार इसी में लगे रहे, ब्लॉगिंग वगैरह हो नहीं पाई। फ़र्स्ट जनवरी को तो मैंने एक ब्लॉग डाल दिया था, मेरे को ऐसा लग रहा था कम से कम एक ब्लॉग तो डाल ही दूँ। और ये बन गई हमारी चाय।
चाय बन गई? जैसा कि आप बोलते हो कि मैं तो खाली दिखाऊँगी, बनाते तो आप ही हो। पर चलो, आप ही बनाओ सही। देखना, ये फीकी है। वो देख के समझ में आ जाएगी, थोड़ी पहले की छनी हो जाती है ना। मैं आती हूँ।
ये हमारी तीनों की चाय तो मैंने ड्राइंग रूम में रख दी थी, फिर यहाँ रूम में आई मम्मी जी को चाय देने के लिए। तो बस यहाँ की भी बालकनी के पर्दे मतलब खिड़की है यहाँ पर तो ये, बाहर मैंने ग्रिल लगवाई हुई है गमले वगैरह रखने के लिए, तो उसके पर्दे हटाए तो देखो यहाँ पे भी एकदम सारे शीशे पे का ओस ही ओस छाई हुई है।
आ रही हूँ।
और ये सामने सूर्य भगवान निकल गए, मतलब इस समय तक तो सवा नौ, साढ़े नौ का टाइम था, लेकिन फिर भी वही ओस छाई हुई थी।
ये देखो, जाने के साइड इफ़ेक्ट। दस दिन घूम के आओ तो बीस दिन घर में साफ़ सफ़ाई करो। ये देखा है मैंने तो।
ये जहाँ हमारा सिलेंडर रखा रहता है ना, वहीं से सिलेंडर की पाइप ऊपर उसके हॉब की तरफ़ आई हुई है। तो पीछे से दूध, चाय जो भी उफने, वो सारे उसके पीछे जाते रहे तो वो सूख गया भी और बहुत गंदगी हो गया तो वो सब साफ़ कराया। उसके बाद मैं यहाँ बना रही हूँ नाश्ता। नाश्ते में बनाया मैंने ब्रेड का उपमा। रेसिपी नहीं शेयर करी है, बस आप लोगों से बातें करते करते थोड़ी सी कुकिंग जो है वही शेयर करूँगी। और सुबह सुबह का मेरा ब्लॉग है ये। चाय वाय पीने के बाद फिर नाश्ता बनाया। नाश्ता करके हम लोगों ने नहीं दिन भर कोई भी शूट किया, क्योंकि अभी कपड़े का काम बाकी रह गया था मेरा। तो फिर कपड़े वपड़े सब अब सेट करने रहेंगे मेरे आए हुए के भी और पीछे से इन लोगों के भी इकट्ठे हो गए थे। और ठंड का टाइम भी है तो काम थोड़ा होता भी धीरे धीरे ही है। इस वजह से मैंने कहा थोड़ा थोड़ा ब्लॉगिंग का रूटीन बनाना शुरू करूँ, क्योंकि बहुत डिस्टर्ब हो गया है। मतलब अगर देखेंगे तो पंद्रह बीस दिन में कोई व्लॉग डल ही नहीं पा रहे हैं। तो इसी उम्मीद के साथ कि अब रेगुलर ब्लॉगिंग करूँगी। और शाम को बनाया था हमने पास्ता, वाइट सॉस पास्ता, तो उसकी भी रील आप लोग देख ही चुके होंगे। रील तो मैंने पहले ही डाल दी थी। और अभी हम तीन जने हैं, एक ऐश्विक, मैं, मम्मी जी। तो बस नाश्ता तीनों के लिए सर्व करूँगी।
और इसी के साथ अपना ब्लॉग एंड करूँगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो हम लोग सब खाएँगे अब ब्रेड का उपमा और आप लोग भी एंजॉय करिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye, take care, thank you for watching.